तीन अक्तूबर है आज और अभी कुछ समय पहले जो है वो ये नौटिफिकेशन हिमाचल गौवर्मेंट के द्वारा दे दी गई है जिसमें हिमाचल पुलिस की भरती के बारे में अपडेट दी गई है 31.10.2024 तक हम अपना फॉम जो है वो भर सकते हैं तो मैं हिमाचल पुलिस की नई अपडेट के साथ आपसे जुड़ चुका हूँ हिमाचल पुलिस की नई भरती जो है वो आ चुकी है और अभी latest अपडेट जो है वो हिमाचल गौवर्मेंट के द्वारा दे दी गई है आज अभी कुछ समय पहले जो है वो हिमाचल की नई भर निकाली गई है हिमाचल सरकार के द्वारा हिमाचल पुलिस की भरती निकाल दी गई है तो उसी अपडेट के साथ मैं यहाँ पे आपके साथ जुड़ा हूँ विजेपत एजूकेशन आपके लिए लेट टेस्ट न्यूस जो है वो हर वार लेके आता है और आज मैं आपके लि लेके आया हूँ हिमाचल पुलिस की भरती अभी कुछ समय पहले जो है वो आज हिमाचल गॉर्मेंट के द्वारा हिमाचल पुलिस की भरती निकाल दी गई है तो आप देख सकते हैं हिमाचल पुलिस में कमांडो की भरती जो है वो होने जा रही है अभी कुछ समय पहले दो नवरात्रों में जो पोस्टें थी वो निकालने की बात की गई थी सुख्षु सरकार के द्वारा जिसमें 1256 पदों की बात की गई थी लगवग 1200 पोस्टें जो है वो हिमाचल पुलिस की जो है वो निकाली जाएंगी ऐसा सुख्षु सरकार के द्वारा कहा गया था और ये भ आज और अभी कुछ समय पहले जो है वो ये notification हिमाचल government के द्वारा दे दी गई है जिसमें हिमाचल police की भरती के बारे में update दी गई है 31.10.2024 तक हम अपना form जो है वो भर सकते हैं और आप देख सकते हैं आज की ये date है 3.10.2024 आज ये भरती कुछ समय पहले जो है ये निकाली हिमाचल police की जिसमें 708 पोस्टें जो है वो constable male की रहेंगी constable male की 708 पोस्टें निकाली गई है आप देख सकते हैं लड़कों के लिए जो है वो 708 पोस्टें हिमाचल government के द्वारा निकाली गई है आप सभी जानते हैं सुख्व सरकार किये almost पहली ही भरती होने जा रही है और इतनी बड़ी हिमाचल में ये भरती है और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं constable female के लिए 380 पोस्टें जो है वो लड़कियों के लिए निकाली गई है अब इसमें आप एक बार देख सकते हैं कि category wise जब भरती होती है कितनी कितनी vacancy किस category के लिए जो है वो दी गई है त तो unreserved के लिए जो है वो 208 पोस्टें निकाली गई है unreserved bard of freedom fighter of हिमाचल प्रदेश उसके लिए 19 पोस्टें निकाली गई है जिसमें 8 और 11 बैक लोग पोस्टें रहती हैं home guard की 54 पोस्टें निकाली गई है देकि home guard की vacancy को भी बढ़ाया गया हिमाचल government के द्वारा 54 vacancies निक हिमाचल प्रदेश जिसमें total 16 total 16 पोस्टें हिमाचल government के द्वारा निकाली गई है तो इसके साथ SC BPL of हिमाचल जिसमें 24 पोस्टें निकाली गई है SC home guard के लिए 27 पोस्टें है ST unreserve के लिए 20 पोस्टें ST BPL के लिए जो है वो 8 पोस्टें ST home guard के लिए 4 पोस्टें ST ward of ex-servicemen के लिए एक पोस्ट निकाली गई है यहाँ पे थोड़ी सी निराशा वाली बात है OVC के लिए जो है 81 पोस्टें निकाली गई है OVC हिमाचल के लिए 81 पोस्टें निकाली गई है उसके बाद OVC की बात करें ward of freedom fighter में 14 पोस्टें है BPL में 25 है home guard में 22 पोस्टें निकाली गई और ex-servicemen में 3 और EWS के लिए आप देख सकते हैं बंपर भरती निकाली गई हिमाचल कोवर्मेंट के द्वारा 68 पोस्टें 68 68 पोस्टें जो है वो EWS economical weaker section जिसमें journal category को count किया जाता अगर आपने certificate बनाया है तो आप EWS में count हो सकते हैं और home guard EWS के लिए 13 पोस्टें यहां पे निकाली गई है आप ध्यान रखेंगे कि यह जो merit अब हिमाचल कुलिस की बनेगी यह district wise नहीं बननी है पोस्टें तो काफी है बंपर भरती हिमाचल गवर्मेंट के द्वारा निकाली गई है आप सभी जानते हैं लगवक दो धाई साल से यही बात चल रही थी कि भरती कब आएगी कब आए कि कांगरा से जो highest है वो टॉपर है उसके आज सिरमोर का highest वो टॉपर हो गया शिमला का अलग है अलग अलग district wise merit नहीं बनेगी और हिमाचल की इकठी merit बननी है तो 1256 पोस्टों के लिए जो भी merit में आएंगे उनकी selection पक्की हो जाएगी नेक्स्ट बात करते हैं constable female की जिसमे unreserved category के लिए 104 पोस्टें दी गई हैं काफी जादा पोस्टें यहाँ पर बताई गई हैं next bard of freedom fighter में total 9 पोस्टें हिमाचल गौर्वर्मेंट के द्वारा दी गई हैं उसके साथ bard of ex-servicemen में 31 पोस्टें दी गई हैं उसके साथ home guard में भी bumper भरती है लड़कियों के लिए total 24 प fighter के लिए full 5 पोस्टें थोड़ी सी संख्या कम की गई है गोर्वर्मेंट के द्वारा BPL के लिए 10 पोस्टें हैं SC के लिए 11, ex-servicemen के लिए 11, home guard के लिए 13 पोस्टें और ST unreserved के लिए 13 पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं उसके साथ ST के अगर बात करें BPL में total 3 सकता है शायद कोटे के थ्रू जो है वो आपका selection यहाँ पर कोप आए तो तीन ही पोस्टें यहाँ पर रखी गई है ST, ward of ex-servicemen में 4 पोस्टें हैं और OVC में यहाँ पर बात करें Unreserved में total 38 पोस्टें निकाली गई हैं, ward of freedom fighter में 5 पोस्टें हैं, OVC BPL में 11 पोस्टें, ex- servicemen में 7 पोस्टें निकाली गई हैं, OVC Home Guard की बात करें यहाँ पे 11 पोस्टों की notification आई है और EWS of Himachal जिसमें लड़कियां अगर कोई general category की है, अगर EWS का certificate है तो total 32 पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं Himachal Government के द्वारा, और last में EWS Home Guard के लिए 3 पोस्टें हैं, यहाँ प स्माचल Government के द्वारा निकाली गई हैं, बंपर भरती जो है वो सुख्षू सरकार के द्वारा पहले नवरात्रे को ही आपके लिए उपहार के रूप में दी गई है, तो इसके साथ आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि 31.10.2024 को उससे पहले-पहले आपको अपना फोम फिल करना है, ध्यान रखना है और पेपर कौन कंड़क्ट करवाएगा, कमीशन की वेब साइट है तो जाला चांस है कि कमीशन जो है वही आपका पेपर कंड़क्ट करवाएगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, उसके साथ यहाँ पे जो मेरिट बनेगी वो आ की सेलेक्शन जो है वो पॉसिवल होगी, तो यह आज की लेटेस्ट अपडेट थी अभी कुछ समय पहले, हिमाचल गौर्वर्मेंट ने अभी लेटेस्ट अपडेट आपके लिए दी है, पहले नवरात्रे का एक गिफ्ट जो है वो हिमाचल के बच्चों को दिया है, जो विरोजगार हैं, तो उनके लिए एक सबसे बड़ा यहाँ पे गिफ्ट है, और विजेपत भी आपके लिए एक स्पैशल ओफर लेके आया है, अगर आप अपनी तियारी को और बहतर बनाना चाहते हैं, तो आपको जो है वो टोटल 400 प्रेक्टिस सेट, 400 प्रेक्टिस सेट तो उसके लिए भी आप ध्यान रख सकते हैं, कि 400 प्रेक्टिस सेट काफी जादा होते हैं, इतनी जादा प्रेक्टिस आपकी हो जाएगी कि आपकी सेलेक्शन को कोई भी रोक नहीं सकता, तो इसमें आपको Mac, Reasoning, English, GK, यह आपको लगभग सभी के 100-100 प्रेक्टिस सेट मि आप से जुड़ा था, अगर आपको नोट्स की नीड है हिमाचल पुलिस में, क्योंकि अब डे वाई डे स्लेबस चेंज हुआ है, लेटेस्ट स्टैक GK के बजाए, करंट अफेर पूछे जा रहे हैं, आपको पता हिमाचल का अब एक्जामिनेशन सिस्टम जो है, वो किस इंप्रूब हुआ है, तो उसके लिए आप अगर लेटेस्ट नोट्स अगर लेना चाहते हैं, तो आप हमारी वेबसाइट क्योंपर विजिट कर सकते हैं, जानकारी आपको कैसी लगी, कोमेंट करके आप जरूर बताएं, और जल्दी से जल्दी अपना फोर्म जो है, वो 31 अक्तूबर 2024 से पहले-पहले भरे, धन्यवाद, जय हिंद, जय हिमाचल